नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कल के मैच के बारे में, ऑफ कोर्स जो कि खेला जाने वाला है राजस्थान रॉयल्स और पंजाब किंग्स के बीच। तो दोस्तों पंजाब किंग्स मतलब वही किंग्स इलेवन पंजाब, उनका नाम थोड़ा सा इस साल चेंज कर लिया उन्होंने, तो इसी वजह से उनका नया नाम है पंजाब किंग्स। तो दोस्तों आईपीएल का फोर्थ मुकाबला होगा ये IPL 2021 का, ऑफ कोर्स ट्वेल्थ अप्रैल को खेला जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे इस मैच के वेन्यू के बारे में, उसके बाद हेड टू हेड मतलब टीम परफॉर्मेंस हम देख लेंगे, पिच रिपोर्ट देखेंगे दोस्तों, टीम में अगर कोई न्यूज़ आ रहा है किसी प्लेयर के बारे में, कुछ न्यूज़ अगर आ रहा है तो वो भी हम आपको ज़रूर बताएंगे। प्लेइंग इलेवंस की बात कर लेंगे दोस्तों, जो प्रोबेबल बेस्ट प्रोबेबल इलेवन हो सकता है कल के लिए, उसकी ज़रूर बात करेंगे। हॉट पिक्स देख लेंगे दोस्तों, हॉट पिक्स मतलब जो मैच विनर प्लेयर्स है जिनको हम कप्तान वाइस कैप्टन के लिए भी चूज कर सकते हैं, ऐसे प्लेयर्स मैं आपको दिखा दूंगा और उन पे भी हम अच्छा दाव लगा सकते हैं अपनी ड्रीम इलेवन टीम में दोस्तों। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले अगर दोस्तों आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसे अच्छे अच्छे प्रेडिक्शन के वीडियो मैं आप तक पहुंचाता रहूं, और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, मतलब आपको नोटिफिकेशंस भी मिलते रहेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं वेन्यू के बारे में। अभी दोस्तों वेन्यू जो है वानखेड़े स्टेडियम मुंबई, मुंबई में मैच खेला जाने वाला है दोस्तों। वानखेड़े स्टेडियम पे ऑलरेडी एक मैच हो चुका है, ये सेकंड मैच रहेगा वानखेड़े स्टेडियम पे। जैसे कि आपको पता ही है पाँच या छः ही स्टेडियम सिर्फ यूज होने वाले इस आईपीएल में, इस इसी वजह से कल का मैच फिर से वानखेड़े स्टेडियम पे खेला जाएगा। अगर पिच की बात की जाए दोस्तों तो जैसे हमने देखा आ, कि वानखेड़े स्टेडियम एक हाई स्कोरिंग स्टेडियम है दोस्तों, जहां पे बैटिंग के लिए ज़्यादा मदद मिलती है पिच से as compare to bowling. Bowling के लिए ज़्यादा मदद नहीं है दोस्तों, फिर भी थोड़ा बहुत स्विंग वहां पे मिल सकता है, पर ज़्यादातर बैट्समैन ही वहाँ पे काम आने वाले हैं दोस्तों हमें हमारी प्रेडिक्शंस के लिए, हमारी विनिंग टीम के लिए। तो दोस्तों बैटिंग पे ज़्यादा हमें कॉन्सेंट्रेट करना है। और अगर बात की जाए दोस्तों ड्यू फैक्टर के बारे में, तो सेकंड इनिंग में ड्यू फैक्टर भी रोल कर सक आ सकता है यहाँ पे वानखेड़े में। हमने पिछले मैच में भी देखा कि ड्यू फैक्टर ने रोल निभाया था, स्पिनर्स को थोड़ी दिक्कत हो गई थी सेकंड इनिंग्स में ड्यू फैक्टर की वजह से। अगर देखा जाए दोस्तों तो 170 180 एवरेज स्कोर है यहाँ पे फर्स्ट इनिंग में, तो मतलब हाई स्कोरिंग मैच होने की पूरी संभावना है दोस्तों। इसी वजह से फिर से एक बार बता दूं, हम बैट्समैन पे या ऑलराउंडर्स पे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करने वाले हैं। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते चलते आगे के सेक्शन में हेड टू हेड मतलब टीम परफॉर्मेंसेस, दोनों टीम के एक दूसरे के सामने कैसा परफॉर्मेंस है ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। दोनों टीम में अब तक आईपीएल में 21 मैचेस खेले गए हैं दोस्तों, जिसमें से कि किंग्स इलेवन पंजाब या फिर नई वाली पंजाब किंग्स ने सिर्फ नौ मैचेस जीते, जहां की राजस्थान रॉयल्स ने बारह बार मतलब ट्वेल्व टाइम्स बाजी मारी है दोस्तों। तो यहाँ पे पलटा थोड़ा राजस्थान का भारी है, बट इतना भी कुछ ज़्यादा नहीं, जैसे कि हमने पहले कुछ मैचेस का देखा कल के परसों के मैचेस का कि अराउंड डबल का डिफरेंस था, बट यहाँ पे थोड़ा बहुत बराबरी का ही मामला नज़र आ रहा है। पर अगर थोड़ा आंकड़ों के देखा जाए तो यहाँ पे राजस्थान रॉयल्स का पलटा थोड़ा भारी नजर आता है। अभी दोस्तों प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं, जो कि बेस्ट प्लेइंग इलेवन कल के लिए हो सकता है टीम्स के लिए। तो सबसे पहले बात करते हैं पंजाब किंग्स की। तो पंजाब किंग्स ऑफकोर्स कप्तान के एल राहुल रहेंगे दोस्तों, जो ओपनिंग करेंगे, उनके साथ मयंक अग्रवाल देते हुए नजर आएंगे, या फिर इस साल थोड़ा सा चेंज होने की संभावना है कि मयंक अग्रवाल वन डाउन आए और क्रिस गेल ओपनिंग करते हुए नजर आए, क्योंकि यूनिवर्सल बॉस है दोस्तों और पता ही है हमें कि ओपनिंग में सबसे ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस रहता है उनका। फिर भी वन डाउन भी पिछले साल अच्छा ही परफॉर्मेंस रहा था उनका, तो हो सकता है कि क्रिस गेल भी ओपन करे या फिर मयंक अग्रवाल से ही कंटिन्यू कराया जाए, बट दोनों टीम में जरूर शामिल होंगे दोस्तों। आगे दोस्तों सरफराज खान या फिर जो नए उन्होंने अभी इसी साल ऑक्शन में खरीदे हैं शाहरुख खान, उनमें से दोनों में से एक को चांस मिल सकता है। आगे होंगे दोस्तों मनदीप सिंह, निकोलस पुरन को भी ज़रूर चांस मिलेगा, काफ़ी अच्छे बैट्समैन है दोस्तों, काफ़ी टैलेंटेड बैट्समैन है वेस्ट इंडीज़ के, और उनको ज़रूर चांस मिलेगा। रवि बिश्नोई को मेरे ख्याल से चांस मिल जाएगा, पिछले आईपीएल में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन रहा था उनका। जे रिचर्डसन जिनको इस साल काफ़ी महंगे अराउंड पंद्रह करोड़ में राजस्थान रॉयल्स ने खरीदा है, उनको सॉरी पंजाब किंग्स ने खरीदा है, उनको भी ज़रूर चांस मिल जाएगा। क्रिस जॉर्डन को कल खेलते हुए देख सकते हैं दोस्तों हम, ऑफकोर्स मोहम्मद शमी रहेंगे जो उनका फास्ट बॉलिंग का अटैक संभालेंगे, और मुरुगन अश्विन को भी हम खेलते हुए देख सकते हैं पंजाब किंग्स की तरफ से। दोस्तों चलिए बढ़ते हैं राजस्थान रॉयल्स की तरफ। राजस्थान रॉयल्स की शुरुआत की न्यूज़ ऐसी है दोस्तों कि राजस्थान रॉयल्स के जोफ्रा आर्चर में भी कुछ मैचेस या फिर पूरा आईपीएल सीजन अवेलेबल नहीं रहेंगे, क्योंकि उनके हाथ की सर्जरी हुई है, उनकी उंगली में कुछ चोट आई थी दोस्तों, इस वजह से उनका कुछ सर्जरी हुआ है, तो मैं भी जोफ्रा आर्चर पूरा सीजन भी मिस कर सकते हैं। तो इसी वजह से जोफ्रा आर्चर को हम एटलीस्ट कल तो खेलते हुए नहीं देखेंगे। तो दोस्तों राजस्थान रॉयल्स की तरफ से Jos Buttler of course opener रहेंगे। अभी ओपनिंग में उनके पास दो ऑप्शन है दोस्तों, आइदर यशस्वी जायसवाल से ओपनिंग करा सकते हैं या फिर एक न्यूज़ ऐसी भी है कि बेन स्टोक्स भी कल ओपनिंग को नजर आ सकते हैं। तो चलिए हम अभी के लिए यशस्वी जायसवाल के साथ जाते हैं जो जो ओपनिंग करेंगे मेरे ख्याल से जॉस बटलर और Yashasvi Jaiswal. Then of course उनके नए कप्तान, जैसे कि आपको पता ही होगा कि संजू सैमसन इस बार राजस्थान रॉयल्स की कप्तानी करने वाले हैं, तो संजू सैमसन को हम वन डाउन पोजीशन पे देख सकते हैं। शिवम दुबे जिनको इसी साल उन्होंने खरीदा है, उनको भी हम खेलते हुए देखेंगे, अच्छे ऑलराउंडर है दोस्तों, बैटिंग बॉलिंग दोनों में अच्छा प्रदर्शन वो कर सकते हैं। फिर बेन स्टोक्स नजर आ सकते हैं, रियान पराग को भी चांस मिल सकता है कल के लिए दोस्तों। ऑफकोर्स राहुल तेवतिया जो पिछले साल के हीरो रहे थे राजस्थान रॉयल्स की तरफ से, उनको भी चांस मिल जाएगा। क्रिस मॉरिस जो आईपीएल में सबसे महंगे प्लेयर है दोस्तों, 16.5 करोड़ में राजस्थान रॉयल्स ने उनको खरीदा है, उनको चांस देना तो बनता ही, इतना पैसा इन्वेस्ट किया है और उनको चांस नहीं देंगे तो कैसे जमेगा। तो इसी वजह से क्रिस मॉरिस ऑफकोर्स रहेगा दोस्तों। श्रेयस गोपाल ऑफकोर्स उनके मेन स्पिनर है, उनको भी हम खेलता हुए देख सकते हैं। कार्तिक त्यागी या फिर जयदेव उनाडकट, दोनों में से एक को चांस मिल जाएगा दोस्तों। मेरे ख्याल से कार्तिक त्यागी को ही चांस मिलेगा, अच्छे काफ़ी अच्छे बॉलर है दोस्तों। और आगे मुस्तफिजुर रहमान भी हो सकते हैं टीम में शामिल। तो दोस्तों ये रहेगी राजस्थान रॉयल्स की प्लेइंग 11, प्रोबेबल प्लेइंग 11, जो कि सबसे बेटर नजर आ रही है इस साल। तो दोस्तों स्टीवन स्मिथ को उन्होंने रिलीज कर दिया था और इस साल उन्होंने अच्छे अच्छे नए जैसे कि जे रिचर्डसन, क्रिस मॉरिस, इनको शामिल किया है दोस्तों। तो काफ़ी बैलेंस टीम इस साल नज़र आ रही है। फिर भी एक बड़ा प्रॉब्लम उनको जोफ्रा आर्चर की वजह से होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि आ, कुछ ही सीजन्स में राजस्थान रॉयल्स के वो मेन प्लेयर बन गए थे दोस्तों, मेन बॉलर बन गए थे, बैटिंग भी कर सकते थे। पिछले सीजन में भी हमने देखा कि बड़े बड़े हिट्स भी लगा सकते थे, बट देखते हैं अभी वो कब तक अवेलेबल होते हैं या पूरा आईपीएल सीजन अवेलेबल नहीं रहते हैं, ये डिपेंड करता है दोस्तों। तब जो भी न्यूज़ आएगी मैं ज़रूर आपको बता दूंगा। हॉट पिक्स की बात करते हैं दोस्तों, अभी राजस्थान रॉयल्स की तरफ से मैं तो सिलेक्ट करूंगा Ben Stokes, of course allrounder है दोस्तों, काफ़ी अच्छे प्लेयर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। संजू सैमसन ऑफकोर्स कैप्टन को तो सिलेक्ट करना बनता ही है। जॉस बटलर काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्म करते हैं दोस्तों आईपीएल में, जॉस बटलर ओपनर आते हैं और वन हैंडेड मैच जिता भी सकते हैं अपने टीम के लिए। और राहुल तेवतिया को भी जरूर मैं शामिल कर लूंगा क्योंकि ऑलराउंडर है ये भी, स्पिनिंग में भी विकेट चटका सकते हैं और बैटिंग तो हमने पिछले साल उनकी देखी है, बैटिंग भी अच्छी खासी कर सकते हैं। तो आगे हम शिवम दुबे को भी शामिल कर सकते हैं दोस्तों, बट ऑफ कोर्स आपको पता ही है जैसे सबको तो हम शामिल नहीं कर सकते, इस वजह से मैंने उनको शामिल नहीं किया है अभी। किंग्स इलेवन पंजाब या फिर पंजाब किंग्स इनके पास चलते हैं दोस्तों। KL Rahul of course, Chris Gayle universal boss को हम शामिल करेंगे। निकोलस पूरन भी एक अच्छा ऑप्शन है दोस्तों, और मोहम्मद शमी जो बॉलिंग अटैक में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करते हुए देख सकते हैं हम उनको, तो इसी वजह से वो भी मेरे हॉट पिक्स में शामिल रहेंगे। तो ठीक है दोस्तों, ये रहेंगे हॉट पिक्स दोनों टीम के लिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और हमें मेन सेगमेंट की तरफ जाते हैं। मैं आपको कुछ विनिंग कॉम्बिनेशंस दिखा दूंगा, कुछ अच्छे और प्रेडिक्शंस दिखा दूंगा आपको जो कि बैलेंस टीम्स रहेंगी। तो उसके लिए हमें ओपन करना होगा ड्रीम इलेवन के ऐप को दोस्तों। तो चलिए मैं ड्रीम इलेवन के ऐप को ओपन कर लेता हूँ। अभी मैं जा रहा हूँ ड्रीम इलेवन के ऐप के। तो दोस्तों ड्रीम इलेवन का ऐप ओपन हो रहा है। अब ये टीम्स जो है दोस्तों किसी और ऐप पे भी ट्राई कर सकते हो। ऑफकोर्स आप माई इलेवन सर्कल खेलते हो या फिर हाउस that जो खेलते हो, आप किसी भी इसके लिए ये टीम्स यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए कल का ये मैच यहाँ पे दिख जाएगा, Rajasthan Royals versus Punjab Kings. तो ये मैच पे हमें क्लिक करना है दोस्तों, इसको ओपन कर लेना है, ठीक है। ऑफकोर्स यहाँ पे हमें अभी लीग नहीं लगाना है क्योंकि सबसे पहले तो क्रिएट टीम करना होगा। तो मैं क्रिएट टीम पे क्लिक कर देता हूँ। ऑफकोर्स आपको जैसे पता ही है कि विकेट कीपर, बैट्समैन, ऑलराउंडर और बॉलर का एक प्रॉपर कॉम्बिनेशन सिलेक्ट करना है।
रूल वाइज सिलेक्ट करना है, क्योंकि रूल्स भी है डिफाइन दोस्तों कि हम तीन पाँच बैट्समैन से ज़्यादा बैट्समैन ले नहीं सकते, ऐसे भी रूल्स जैसे कि आपको पता ही होंगे, वो रूल के हिसाब से भी हमें पूरा टीम का चॉइस करना है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं विकेट कीपर से दोस्तों। Of course Lokesh Rahul, Jos Buttler, Samson, तीनों के तीनों काफ़ी अच्छे प्लेयर है दोस्तों, काफ़ी टैलेंटेड प्लेयर्स है। और उनमें प्लस पॉइंट ये है कि ये अपर ऑर्डर में खेलने आते हैं दोस्तों, क्योंकि लोकेश राहुल और बटलर तो ओपनिंग ही करते हैं और सैमसन मोस्टली वन डाउन का पोजीशन संभालते हुए दिखेंगे। तो इन तीनों का प्लस पॉइंट ये भी है कि तीनों अपर ऑर्डर में खेलते हैं दोस्तों और काफ़ी अच्छे प्लेयर है, तीनों को मैं ज़रूर शामिल कर लूँगा। अभी निकोलस पूरन के साथ मैं अभी नहीं जाऊँगा दोस्तों, ऑफकोर्स मैं चाहता हूँ कि उनको भी सिलेक्ट कर पाऊँ, बट उनको सिलेक्ट करूंगा तो चार विकेट कीपर हो जाएंगे दोस्तों, जो कि मुझे नहीं करना है। इस वजह से अभी मैं चलता हूँ बैट्समैन की तरफ। ऑफकोर्स यूनिवर्सल बॉस को सिलेक्ट कर लेंगे, मयंक अग्रवाल को सिलेक्ट कर लेंगे अभी, क्योंकि दोस्तों सब देखिए आप 10.5, 9.5, 9 या देन 9.5, 9 सब बड़े बड़े पॉइंट्स लेके आ रहे हैं दोस्तों प्लेयर। इस वजह से हमें थोड़ा बहुत यहाँ पे समझ सूझबूझ से पॉइंट्स यूज़ करने होंगे। अभी यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैं डेविड मिलर मेरे ख्याल से कल हिस्सा नहीं होंगे, डेविड मलान का भी मेरे हिसाब से नहीं होगा, लिविंगस्टोन भी नहीं होंगे। तो मनदीप सिंह है, सरफराज खान है, मनन वोरा है, दीपक हुडा है, शाहरुख खान, then यशस्वी जायसवाल, रियान पराग, ये काफ़ी अच्छे अच्छे ऑप्शंस है दोस्तों। बट मेरे ख्याल से इनमें से सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी मुझे यशस्वी जायसवाल की लग रही है, जो कि खेलेंगे कल के मैच के लिए। और ऑफकोर्स अगर खेलेंगे तो ये भी अपर ऑर्डर में खेलेंगे दोस्तों, तो इनको भी हम शामिल कर लेंगे। और एट पॉइंट्स में आ रहे हैं तो यहाँ में मैंने थोड़ा पॉइंट्स का सेविंग भी कर लिया है। तो अभी ऑलराउंडर्स के पास जाता हूँ दोस्तों। ऑफकोर्स बेन स्टोक्स को मुझे सिलेक्ट करना है। अभी यहाँ पे मैं सिर्फ दो ऑलराउंडर सिलेक्ट कर सकता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी तीन विकेट कीपर तीन बैट्समैन मैं सिलेक्ट कर चुका हूँ, तो मैं तीन ऑलराउंडर सिलेक्ट नहीं कर सकता। तो मैं क्रिस मॉरिस को सिलेक्ट कर ले रहा हूँ दोस्तों अभी के लिए। और अभी चलते हैं बॉलर्स की तरफ। अभी बॉलर्स में ऑफकोर्स कल जोफ्रा, कल तो एटलीस्ट जोफ्रा आर्चर खेलते हुए नहीं नजर आएंगे मेरे ख्याल से, क्योंकि आ, मैंने न्यूज़ भी देखा था तो जोफ्रा आर्चर की अवेलेबिलिटी पे अभी क्वेश्चन मार्क है दोस्तों। बट अगर वो कल खेलते हैं तो ज़रूर आप उनको चेंज कर सकते हैं और उनको टीम में शामिल कर सकते हैं, बट अभी के लिए मैं उनको शामिल नहीं कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं जा रहा हूँ, कम से शुरुआत कर रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि मुझे पॉइंट्स की दिक्कत होने वाली है यहाँ पे। तो मैं सबसे पहले कार्तिक त्यागी को शामिल करूंगा, काफ़ी अच्छे बॉलर है दोस्तों, विकेट्स भी चटका लेते हैं। अभी देखिए 17 पॉइंट्स है और मुझे अभी भी दो प्लेयर्स को शामिल करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरे पास 17 पॉइंट्स बचे और सिर्फ 9 प्लेयर्स मेरे अभी तक सिलेक्ट हुए, तो मेरे पास दो प्लेयर्स मुझे सिलेक्ट करने हैं जो कि 17 पॉइंट्स में है। तो 8.5, 8.5 के दो ले सकते हैं या फिर 9 और 8 का एक ले सकते हैं। तो उससे बेटर रहेगा दोस्तों कि हम 8.5 के दो लिए, मैं जाऊंगा क्रिस जॉर्डन और मुस्तफिजुर रहमान के साथ।
या फिर रहमान को छोड़ के आप जे रिचर्डसन के साथ भी जा सकते हैं, जो कि थोड़ा बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं दोस्तों। जे रिचर्डसन भी हुआ, क्रिस जॉर्डन भी हुआ, दोनों बैटिंग भी कर सकते हैं थोड़ा बहुत, तो ये भी उनके लिए प्लस पॉइंट रहेगा। अगर ज़रूरत पड़ती है तो थोड़े बहुत रन भी बना के हमें पॉइंट्स दे सकते हैं दोस्तों। इसी वजह से मैं जाऊँगा अभी जे रिचर्डसन के साथ। तो दोस्तों देखिए मेरा टीम बन रहा है ऐसे, रहेंगे जॉस बटलर, संजू सैमसन और लोकेश राहुल, तीनों विकेट कीपर मैंने शामिल कर लिए दोस्तों। यहाँ पे निकोलस पूरन को मैंने शामिल नहीं किया है। Chris Gayle, Mayank Agarwal, Yashasvi Jaiswal इनको मैंने शामिल किया है। बेन स्टोक्स, क्रिस मॉरिस, दो ऑलराउंडर मैंने शामिल किए दोस्तों। क्रिस जॉर्डन, जे रिचर्डसन और कार्तिक त्यागी, ये तीन मेन बॉलर मैंने सिलेक्ट किए दोस्तों। अभी अगर देख सकते हैं तो इन पूरे की पूरे जो बॉलिंग अटैक है, यहाँ पे आप देखेंगे पूरा बॉलिंग अटैक है, यहाँ पे एक भी स्पिनर एडेड नहीं है दोस्तों। पूरे के पूरे पांच फास्टर है, बट ऑफकोर्स जैसे कि आपको पता ही है फास्टर बॉलर मैच का स्टार्ट भी करते हैं बॉलिंग का और एंड में भी फास्टर ही रहते हैं, विकेट के चांसेस उनको भी ज़्यादा रहते हैं। तो इसी वजह से यहाँ पे इस टीम में तो हम कोई स्पिनर नहीं ले रहे, पूरे के पूरे फास्टर हमारे पास रहेंगे। तो चलिए हम दूसरा कॉम्बिनेशन भी देख लेते हैं दोस्तों। दूसरे कॉम्बिनेशन के लिए जाते हैं। यहाँ पे मैं जॉर्डन को हटा रहा हूँ, देन मैं यहाँ से थोड़ा एक बड़ा डिसीजन लूंगा, मैं क्रिस मॉरिस को हटा दूंगा। आगे जाते यहाँ से इन तीनों में मेरे ख्याल से चेंज एक्सपेक्टेड नहीं है, हम थोड़ा सा एक रिस्की डिसीजन लेंगे, यहाँ से यूनिवर्सल बॉस को हटा लेंगे दोस्तों। तो यहाँ से यूनिवर्सल बॉस को हटाया मैं, अभी मैं यहाँ पे मनदीप सिंह को शामिल कर लूँगा, जो कि फिर से मेरे तीन बैट्समैन हो गए। ठीक है, ऑलराउंडर में आऊँगा दोस्तों, ऑलराउंडर में मैं राहुल तेवतिया को शामिल कर लूँगा यहाँ पे। और अभी मेरे पास 9.5 पॉइंट्स बचे हैं, तो यहाँ पे हम जा सकते हैं। श्रेयस गोपाल को मुझे शामिल करना है दोस्तों। यहाँ पे श्रेयस गोपाल को हम ढूंढते हैं कहाँ पे है, 8.5। तो अभी भी मेरे पास 11 प्लेयर हो गए, एक पॉइंट बचा हुआ है, तो अभी भी हम और चेंजेस कर सकते हैं यहाँ पे। तो देखिए दोस्तों, अभी मैं ऑलराउंडर्स में जाके, सॉरी ऑलराउंडर्स नहीं, बैट्समैन में जाके आ, तो फिर एक पॉइंट है दोस्तों हमारे पास, तो हम यूनिवर्सल बॉस को भी वापस शामिल कर सकते हैं। तो ये बन जाएगा दूसरा टीम दोस्तों। यहाँ पे ज़्यादा चेंजेस मैंने फिर से नहीं किए हैं। तो यहाँ पे देखिए फिर से Jos Buttler, Sanju Samson, Lokesh Rahul, Chris Gayle, Mayank Agarwal, Yashasvi Jaiswal फिर से यहाँ पे, बेन स्टोक्स, राहुल तेवतिया। और यहाँ पे देखिए इन मैंने किया है एक प्रॉपर स्पिनर जो मैंने शामिल कर लिए है, श्रेयस गोपाल को मैंने शामिल कर लिया है और बाकी कोई चेंज मैंने इस टीम में नहीं किया है दोस्तों। सॉरी, राहुल तेवतिया भी आ गए यहाँ पे एक ऑलराउंडर, तो मैंने क्रिस मॉरिस को हटा दिया दोस्तों यहाँ से और जॉर्डन को हटा दिया। दो चेंजेस मैंने इस टीम में भी कर लिए और ये ये भी एक परफेक्ट अच्छा कॉम्बिनेशन नज़र आ रहा है दोस्तों। और एक मैं आपको कॉम्बिनेशन दिखाना चाहूँगा कि मैं यहाँ से यशस्वी जायसवाल को हटा दे रहा हूँ ठीक है, ऑलराउंडर्स में जाते हैं दोस्तों, मैं बेन स्टोक्स को नहीं हटाने वाला दोस्तों। बेन स्टोक्स अच्छी फॉर्म में भी है, इंडिया के खिलाफ आपने देखा होगा कि काफ़ी अच्छा प्रदर्शन उन्होंने किया है। यहाँ पे मैं शिवम दुबे को लूंगा जो कि एक बॉलिंग बैटिंग दोनों में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं दोस्तों, एक अच्छा ऑप्शन वो भी बन जाते हैं हमारे लिए। तो यहाँ पे हम तीसरा जो है मनदीप सिंह को ऐड कर लेंगे यहाँ पे। और बॉलिंग में देखिए दोस्तों श्रेयस गोपाल को कंटिन्यू करेंगे, जे रिचर्डसन को भी कंटिन्यू कर सकते हैं हम, या फिर जे रिचर्डसन की जगह मैं यहाँ पे मुस्तफिजुर रहमान को शामिल कर लूँगा। ये भी एक अच्छे बॉलर है दोस्तों, अगर इन हो जाते तो ऑफकोर्स आपको पता ही है बांग्लादेश के अच्छे फास्ट गेंदबाज है जो कि विकेट टेकिंग एबिलिटीज़ रखते हैं, तो इनको भी शामिल किया जा सकता है। अभी कार्तिक त्यागी की जगह हम एट पॉइंट्स में अर्शदीप सिंह को भी शामिल कर सकते हैं दोस्तों, ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है, पिछले सीजन में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा था उनका कुछ मैचेस में, तो इनको भी हम शामिल कर सकते हैं। तो ये एक टीम थोड़ा सा डिफरेंट टीम बनेगा दोस्तों, उसका प्रीव्यू मैं आपको करा दे रहा हूँ। ये भी एक कॉम्बिनेशन आप बना सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पे रहेंगे जॉस बटलर, सैमसन और राहुल। यहाँ पे मैंने कोई भी चेंज नहीं किया। तो फिर से यहाँ पे निकोलस पूरन मेरे इस टीम में भी शामिल नहीं हुए हैं दोस्तों। Chris Gayle of course, Mayank Agarwal, और यहाँ पे मैंने यहाँ पे एक चेंज किया है दोस्तों, मनदीप सिंह को शामिल कर लिया है यशस्वी जायसवाल की जगह। यहाँ पे शिवम दुबे मेरे ऐड हो गए दोस्तों, यहाँ पे मुस्तफिजुर रहमान ऐड हो गए। तो ये तीन चेंजेस यहाँ पे दिख रहे हैं और चौथा चेंज अर्शदीप सिंह। तो ये थोड़ा ज़्यादा रिस्की टीम बन रहा है दोस्तों, बट जैसे कि आपको पता ही, आपने पहले मैचेस देखे ही कि जो प्लेयर एक्सपेक्टेड नहीं थे वो ही परफॉर्म कर ज़्यादा परफॉर्म अच्छा कर रहे हैं, तो हम थोड़ा सा रिस्क भी लेना चाहते हैं, तो आप इस टीम पे भी रिस्क लगा सकते हैं दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, और एक टीम मैं दिखाना चाहता हूँ जिसमें मैं मयंक सॉरी निकोलस पूरन को ऐड करूंगा। अभी यहाँ से मैं क्रिस गेल को हटा रहा हूँ, मैं यहाँ पे शिवम दुबे हटा रहा हूँ और फोर्थ कीपर, ये तीनों को तो मैं शामिल रखूंगा ही दोस्तों, रोकेश राहुल, बटलर, सैमसन। अभी यहाँ पे और एक ऑप्शन मैंने ऐड कर दिए निकोलस पूरन। तो यहाँ पे अभी मेरे पास सिर्फ नौ पॉइंट बचे हैं और मेरे ख्याल से मुझे एक बैट्समैन लेना कंपलसरी है यहाँ पे। तो बैट्समैन के ऑप्शंस देख लेते हैं दोस्तों। David Miller, Malan, Livingstone, I don't think कि वो इन होने वाले हैं कल के लिए। तो देखिए दोस्तों, हम ऑलराउंडर या बॉलर सिलेक्ट कर नहीं सकते क्योंकि एटलीस्ट तीन बैट्समैन को हमें सिलेक्ट करना ही होगा। तो यहाँ पे मैं फिर से यशस्वी जायसवाल के साथ जाता हूँ, या फिर रियान पराग को भी आप ट्राई कर सकते हैं, बट मेरे ख्याल से यशस्वी जायसवाल ही बेटर ऑप्शन रहेंगे अगर इन होते। तो जैसे मैंने बोला कि अपर ऑर्डर में खेलते हैं दोस्तों, आइदर ओपनिंग या फिर वन डाउन का पोजीशन संभालते हुए नजर आएंगे। और जैसे कि विजय हजारे ट्रॉफी भी आपने देखा होगा, अच्छा परफॉर्मेंस रहा है दोस्तों, I think so एक या दो सेंचुरीज भी रही थी, तो अच्छे टच में है, तो हम इन पे भी दाव लगा सकते हैं। हालांकि मेरे ख्याल से थोड़ा हाई हिटर नहीं है दोस्तों, ज़्यादा बड़े शॉट्स नहीं लगाते, बट ऑफकोर्स रन बनाएंगे तो हमें पॉइंट्स भी ज़रूर देंगे। तो ठीक है दोस्तों, ये एक टीम रहेगी। फिर से मैं टीम प्रीव्यू करना चाहता हूँ, टीम प्रीव्यू कर लेते। अभी यहाँ पे चार कीपर हो गए। अभी ये दोनों टीम्स ऐसे ही दोस्तों जिसमें अच्छे अच्छे कीपर है दो सबकी तरफ। आ, तो निकोलस पूरन को मैंने ऐड कर दिया, यहाँ पे यशस्वी जायसवाल को मैंने ऐड कर लिया। यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क ये हो गया कि मैंने यहाँ पे यूनिवर्सल बॉस को हटा दिया है, तो इसीलिए ये भी थोड़ा रिस्की हो सकता है, बट ऑफकोर्स थोड़ा सा रिस्क लेना तो बनता है दोस्तों। तो ये एक और एक कॉम्बिनेशन हो जाता है हमारे लिए। तो ठीक है, चलो दोस्तों आइए अभी कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बात कर लेते हैं हम कि कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ऑप्शंस कौन हो सकते हैं। तो इसके लिए मैं सबसे बेटर जो टीम मैंने आपको सबसे पहले जो दिखाया था वो टीम को मैं कंटिन्यू करता हूँ। तो वहाँ पे मैंने शामिल किया था क्रिस गेल को, मनदीप सिंह को नहीं शामिल किया था, अग्रवाल शामिल थे, जायसवाल शामिल थे। यहाँ पे मैंने क्रिस मॉरिस को शामिल कर लिया था। और बॉलिंग में देखिए मैंने क्रिस जॉर्डन को रखा था, then I think so Gopal को नहीं रखा था, रिचर्डसन को रखा था, और अर्शदीप की जगह मैंने रखा था कार्तिक त्यागी को। तो ये सबसे बेटर टीम मेरे ख्याल से मुझे नजर आ रहा है दोस्तों, जो कि रहेगा जॉस बटलर, सैमसन, राहुल, जो सबसे पहले मैंने आपको टीम दिखाया था। मेरे ख्याल से ये सबसे बेटर और सबसे अच्छा कॉम्बिनेशन है। सिर्फ यहाँ पे एक दिक्कत है कि यहाँ पे एक भी स्पिनर मैंने ऐड किया नहीं है, बट वानखेड़े का स्टेडियम है दोस्तों, स्पिनर को ज़्यादा मार भी पड़ सकती है। बट अगर चाहे आप तो यहाँ पे क्रिस मॉरिस को हटा के राहुल तेवतिया को ऐड कर सकते हैं, राहुल तेवतिया को भी ऐड कर सकते हैं। बेन स्टोक्स, मेरे ख्याल से आप बेन स्टोक्स के लिए कोई चेंजेस ना करें, बेन स्टोक्स को ज़रूर टीम में रखें। या फिर यहाँ पे आप जॉर्डन को भी हटा के गोपाल को शामिल कर सकते हैं दोस्तों। ये देखिए श्रेयस गोपाल को भी शामिल कर सकते हैं यहाँ पे, पर मेरे ख्याल से ये टीम मैं अगर रखाऊंगा तो यही टीम मेरे लिए बेटर रहेगी। तो ठीक है दोस्तों, कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं अभी। सच्चे अच्छे ऑप्शंस इसी टीम में मौजूद है दोस्तों। Of course Jos Buttler, Jos Buttler, Lokesh Rahul, Samson, Chris Gayle, Mayank Agarwal और बेन स्टोक्स, ये छह ऑप्शंस दोस्तों सबसे अच्छे हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। तो अगर हम बात की जाए कि इनमें से कॉम्बिनेशंस कैसे होने चाहिए, तो ऑफ कोर्स सबसे पहले मैं जाऊंगा लोकेश राहुल को कैप्टन बना दूंगा दोस्तों, वाइस कैप्टन रहेंगे मेरे संजू सैमसन। ये कॉम्बिनेशन आप जरूर ट्राई कर सकते हैं, दोनों कप्तान है दोस्तों दोनों टीम के, और दोनों अच्छी बैटिंग कर लेते हैं दोस्तों। ऑफकोर्स लोकेश राहुल अच्छे फॉर्म में रिटर्न आ चुके हैं, हमने देखा जैसे वनडे सीरीज में, और संजू सैमसन तो अच्छा प्रदर्शन करते ही है। तो ये कॉम्बिनेशन हो सकता है दोस्तों। अगर चाहे आप तो लोकेश राहुल और जॉस बटलर को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं। यहाँ पे और एक चेंज, हम जॉस बटलर के साथ जा सकते हैं और यूनिवर्सल बॉस को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं, या फिर आप जॉस बटलर के साथ मयंक अग्रवाल को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं। तो कैप्टन के लिए ज़्यादा अच्छे ऑप्शंस दोस्तों रहेंगे हमारे पास।
लोकेश राहुल, जॉस बटलर और संजू सैमसन। अगर वाइस कैप्टन की बात की जाए तो ज़्यादा बेटर जो ऑप्शन रहेंगे हमारे पास वो रहेंगे क्रिस गेल, मयंक अग्रवाल और बेन स्टोक्स। ये भी वाइस कैप्टन के लिए एक अच्छा ऑप्शन है दोस्तों। अगर चाहे तो आप स्टोक्स पे भी थोड़ा सा दाव लगा सकते हैं और उन्हें भी कैप्टन कर सकते हैं। फिर भी सबसे बेस्ट जो कॉम्बिनेशन मेरे ख्याल से रहेगा वो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ये वाला रहेगा दोस्तों। लोकेश राहुल और संजू सैमसन दोनों कप्तान को मैं कैप्टन वाइस कैप्टन कर दूंगा। और एक ऑप्शन अगर देखें आप बेन स्टोक्स, क्योंकि बेन स्टोक्स बैटिंग भी कर सकते हैं, बॉलिंग भी कर सकते हैं, तो इन पे भी हम दाव लगा सकते हैं और वाइस कैप्टन हम कर सकते हैं लोकेश राहुल को। ये भी एक अच्छा ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों। तो काफ़ी मैं आपको कॉम्बिनेशन दिखा रहा हूँ। ऑफकोर्स इसमें से आपको चूज़ करना है कि आपका कॉम्बिनेशन कौन सा होगा। अगर मेरी टीम है तो मैं ये कॉम्बिनेशन पे जाऊंगा दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, ये मैंने अलग अलग डिफरेंट कॉम्बिनेशन दिखा दिया क्योंकि मुझे पता है कि आप मल्टीपल टीम्स लगाते हैं और आपको मल्टीपल्स कैप्टन वाइस कैप्टन और मल्टीपल टीम्स की ज़रूरत होगी दोस्तों। तो मैंने कॉम्बिनेशन आपको I think so चार पांच कॉम्बिनेशन एटलीस्ट दिखा दिया है मैंने, इसमें से चॉइस कर लीजिए। अलग अलग कॉम्बिनेशन लगाना ही फायदे में रहेगा दोस्तों, क्योंकि सेम कॉम्बिनेशन लगाए और टीम अगर फेल हो जाए तो भारी नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। I hope मेरी टीम्स, मेरे कॉम्बिनेशन प्रेडिक्शंस आपको पसंद आए होंगे। तो अगर आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे दोस्तों और आप कोई भी अच्छा वीडियो मिस ना करें। तो ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही। Thank you.